तो आजकी इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि महिलाओं की हर कमजोरी और प्रॉब्लम को ठीक कर देगा ये नुसका तो चलिए जान लेते हैं हमारी इस वीडियो में महिलाओं की कमजोरी दूर करने के उपाए आजकल के व्यस्त जीवन में मैलाओं में ये देखा गया है उन्हें जादा समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है और खानपान में बदलाव आने से कई सारी बेमार या फैनने लगी है जादा तर मैलाओं में कमजोरी आने की समस्या देखी जाती है साबुत अनाज खाने से कमजोरी को दूर करें जिन मैलाओं को बहुत जादा कमजोरी और जिने मुटापी की समस्या जिनका वजन कम है उन लड़कियों और मैलाओं की कमजोरी दूर करने के उपाई में सबसे बहतर उपाई है आप रोजाना सुबा कुछ अंकुरित अनाजों का सेवन करें आप यदि साबुत अनाज का सेवन रोजाना करती हैं तो कमजोरी दूर हो जाएगी और आपका वजन भी कंट्रोल हो जाएगा क्योंकि ये साबुत अनाज बहुत जादा एनरजी देते हैं आप साबुत अनाज में चावल, कीविनोवा एवं चलने का सेवन करें क्योंकि इन में बहुत जादा फाइबर और मिनरल्स होते हैं चो शारिरिक शक्ती बढ़ाने में आपकी मदद करते हैं फलों का सेवन करें और कमजोरी को दूर करें सबी फलों में कई सारे गुणोते हैं और हर फल का अपना ही फायदा होता है और फलों में सबसे जल्दी उर्जा देने वाला फल केला है और इसे खाने के कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होते और इसको खाने के लिए आपको किसी भी तरह की मैनत भी नहीं करनी पड़ती है सुभा नाश्ते में दो केले और दिन भर केली आपकी कमजोरी दूर हो जाती है मैलाओं में सबसे जादा कमजोरी मावारी होने पर आती है और जी मचलाना, चकर आना, चिर्चडा, पन आना इन सभी रोगों को दूर करने में केला बहुत फायदेमद है क्योंकि केली में पोटाशियम की मात्रा उच होती है जो शरीर की बलड सर्कुलेशन सुचारू रूप से चलाने के लिए बहुत ही जरूरी है दूद पीने से करें कमजोरी को दूर जिन मैलाओं को कैल्शियम की कमी है वो दूद का सेवन करें क्योंकि दूद कैल्शियम, पोटाशियम, विजामिन, B12 और रीबोफॉलवेन का बहुत अच्छा स्त्रोथ है और ये हड़ियों को मजबूत बनाता है जिससे शरीर के अन्य हिस्सों में फाइदा होता है तो रूजाना इक ग्लास दूद पीने से सेहत और तवचा दोनों ही ठीक हो जाती है दूद पीने से चेहरे की तवचा चमकदार और दमकने लगती है और आपका दूबला पन भी दूर हो जाता है दूद महिलाओं के स्तन कैंसर को दूर करने के साथ साथ कॉलुन कैंसर को भी ठीक करता है तो रूजाना इक ग्लास दूद में शहद मिलाकर पीने से आपको दुखना फायदा होगा और्तों की कमजोरी दूर करने के उपाए हरी सबजियां बनाएं स्वस्त और मजबूत सबजियां हमारे कई रोगों को दूर करने में मदद करती है और इसलिए सबजियों का सेवन करना लाबदायक होता है और महिलाओं की कमजोरी दूर करने के लिए सबजियां सबसे अच्छी मानी जाती है इन पत्तेदार सबजियों में मैंगनीशियां, विटामिन K, विटामिन C और फाइटो न्यूट्रेंट्स भी होता है जो शरीर को आंत्रेक रूप से मर्सपूर बनाता है जिसमें पत्ता गोबी, पालक, ब्रॉकली, हरे टमाटर और अन्य हरी सबजियां है और इसमें विटामिन E भी होता है जो चेहरे पर होने वाले कील मुहासों को मिटाने के लिए लापकारी है सेप फल खाने के फाइदे जिन मैलाओं को सरदर्थ, बदन और कमजोरी की शिकायत जादा होती है वो रुज़ाना इक सेप का सेवन, सुबा और शाम को करें ये मैलाओं की कमजोरी दूर करने के उपाय में सबसे भैतर उपाय माना जाता है क्योंकि सेप में एंटी ओक्सिटन, फ्लेवोनाइट और फाइबर होता है मदू में इसे पीडित मैलाओं के लिए ये वर्दान है सेप में एंटी ओक्सिटन भी मौचूद होते हैं अगर आपको हमारी आज की वीजियो पसंद आई है तो प्लीज इसे लाइक, शियर और कमेंट करना ना भूले और हमारे चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लीजिये और साथ ही दिये गए बेल आइकन को ब्रेस कीजिये ठाकि आपको हमारी लेटिस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन डेली मिल सके थैंक्स वर वाटिंग देस वीडियो